हेलो गाइस, आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। आज जो हम टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है जो types of frameworks in Golang के एप्लीकेशन कैसे बनाई जाए। बट उससे पहले हमें ये तो पता होना चाहिए कि framework क्या होता है, framework क्या चिड़िया का नाम है। अब framework का मैं आपको एक बड़ी ही बढ़िया एग्जांपल दूंगा, जनरल लाइफ एग्जांपल है। अब जैसे कि आप लोग एक गाड़ी वाले शोरूम में चले गए और गाड़ी खरीदने, मतलब आप चाहते थे और आप वहां पे चले गए, आपने गाड़ी खरीदी एंड उसको आप अभी चला रहे हैं, बट आपने कभी ये सोचा नहीं कि वो गाड़ी के जो मतलब एलिमेंट्स हैं वो कैसे असेंबल्ड हैं, अब वो कैसे उसके ऊपर फिट आए। अब गाड़ी ऐसा तो है नहीं कि हवा में जुड़ी हुई है और हवा में चल रही है, तो आपने ये कभी भी सोचा नहीं है। अब जैसे मैं उसकी मैन्युफैक्चरिंग पे बात करूं तो जो उसका जो वो मैन्युफैक्चर हुई वो कैसे हुई। अब पहले गाड़ी वालों ने, जैसे मान लो फॉर एग्जांपल कि मैंने महिंद्रा की कोई कार ली और मैंने उसका जो स्ट्रक्चर बनाया, जो बाहर का स्ट्रक्चर है जिसके ऊपर उसका इंजन, उसके टायर्स, उसकी जो बॉडी है, उसकी बॉडी के डोर्स हो गए, स्टीयरिंग व्हील हो गया एंड एक्सेट्रा एक्सेट्रा, जो भी उसके ऊपर एलिमेंट्स लगेंगे वो किसके ऊपर बेस्ड होंगे, फ्रेम के ऊपर बेस्ड होंगे। ऐसे ही जब हम एप्लीकेशन बिल्ड कर रहे होंगे तो वो किसके ऊपर बनेंगे, एक framework के ऊपर बनेंगे। अब यही इसकी डेफिनेशन है, an essential supporting structure for building application, मतलब कि एक ऐसा सपोर्टिंग स्ट्रक्चर जिसके ऊपर आप अपनी एप्लीकेशंस को बिल्ड कर सकते हैं। अब इसके टाइप्स क्या हैं, जिन एक जिन एक framework है, बिगो एक framework है, इको एक framework है। ये जो फ्रेमवर्क्स हैं गाइज यहाँ पे लिस्ट डाउन किए गए हैं, ये 2023 के सबसे टॉप मोस्ट फ्रेमवर्क्स हैं। सबसे टॉप वाला है जो वो है जिन, एंड और भी कई मतलब फ्रेमवर्क्स हैं लाइक गोरिल्ला मार्क्स, ये एक framework है, तो आप उनको भी यूज कर सकते हैं। बट जो 2023 का सबसे टॉप मोस्ट है वो है जिन। अब मैं जिन की कुछ इंप्लीमेंटेशन दिखाऊंगा, उससे पहले मैं आपको जिन बता दूं होता क्या है। तो चलिए इसकी जो वेबसाइट है, जो इसके ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है, उस पर जाते हैं। तो जैसा कि अभी आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे गिटहब के एक इसकी डॉक्यूमेंटेशन है जिनकी, तो वो मैंने ओपन कर ली। यहाँ पे ये सारा framework है जो बनाया गया है एंड इसको यहाँ पे कोड बेस के अंदर रखा गया है। यहाँ पे इसने इन्होंने डेफिनेशन दे रखी है, जो जिन है वो किस में लिखा हुआ है, गो में लिखा हुआ है। एंड ये APIs को जो है मतलब 40 टाइम फास्टर बनाता है HTTP राउटर से। मतलब ये जो नॉर्मल APIs होते हैं उन, उनसे ये 40 गुना बेटर बेटर है। ठीक है गाइस, ये क्या फीचर्स देता है, ये फास्ट है, middleware सपोर्टेड है, क्रैश फ्री है, जेसन वैलिडेशन हम इसमें कर सकते हैं, राउटर ग्रुपिंग्स कर सकते हैं, एरर मैनेजमेंट है, ऐसे सो ऑन, मतलब फर्दर इसके जो हैं की फीचर्स हैं। अब ये हमने की फीचर्स भी पढ़ लिया, डेफिनेशन भी पढ़ ली एंड उसकी जो इम्प्लीमेंटेशन अभी हम वो देखेंगे।
तो इसको पहले हम ये भी देख लें कि इसको अपने golang एप्लीकेशन के अंदर, अपनी एक फ़ाइल के अंदर है जो वो कैसे इंपोर्ट किया जाता है। तो गाइस इन्होंने बता रखा है कि अगर आप जिनको यूज़ करना चाहते हैं तो आपको इंपोर्ट ऐसे करना पड़ेगा। इंपोर्ट करने के बाद आप लोगों को जो गो गेट है वो कमांड चलानी पड़ेगी। अब हमने किसी ने मेरा प्रीवियस वीडियो देखा हो कि गो गेट जो होता है वो क्या करता है, पैकेज को, मॉड्यूल को, डिपेंडेंसी को अपने लोकल सिस्टम में इंस्टॉल करता है एंड उसको यूज करने की अलाउंस देता है। तो अभी जो गो गेट है वो बेसिकली इन्होंने मतलब छोड़ दिया है, जो लेटेस्ट अपडेट्स आए हैं अब उनके उनके बिहाफ पे क्या यूज होने लग गया, गो मॉड। अभी हम वही चीज यहाँ पे बनाएंगे। तो भाई अभी मैं अपने कोड बेस में आ चुका हूँ एंड जो मैंने इसका बेस स्ट्रक्चर है वो रेडी कर लिया एंड इसको इंपोर्ट कर लिया। जो बेस स्ट्रक्चर है वो क्या है, ये बेसिकली उसका डिफॉल्ट बनाया, इंजन बनाया एंड उसको सिर्फ एक राउट दी यहाँ पे कि ये स्लैश पिंग पे जो है वो ये रन करेगा एंड उसके बाद एक कॉल बैक फंक्शन, जो कॉल बैक फंक्शन होगा वो क्या रिटर्न कर रहा है, एक जेसन रिटर्न कर रहा है जो कि स्टेटस ओके के साथ है एंड उसके अंदर कुछ मैसेज है। इसके बारे में अभी हम बात करेंगे तो घबराएं ना इसको देख के। पहले हम इसका जो मॉड्यूल है वो इंस्टॉल कर लें। अब किसी ने मेरा पुराना वीडियो देखा हो गो मोड के रिगार्डिंग, मैंने एक्सप्लेन किया था अपने शॉर्ट्स के अंदर, तो वो मैं उस, अगर किसी ने वो नहीं देखा तो मैं इस वीडियो के लिंक में मतलब डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा। हम पहले गो मोड इनिट एक कमांड है, इसके अंदर हमें जो वो ये इस पैकेज को इंस्टॉल करेंगे। जैसा कि अभी आप लोग देख सकते हैं गो मोड इनिट इनिशियलाइज कर रहे हैं हम मोड को, मॉड्यूल्स को एक पैकेज नाम देके, ठीक है। ये एक मॉड्यूल नेम है Go Guru, ठीक है गाइस। तो अगर मैं इसको क्लिक करूंगा तो ये मेरे को बताएगा कि मॉड फाइल जो गो डॉट मोड फाइल है वो क्रिएट हो चुका है। अभी आप क्या करो, go mod tidy command run कर दो। ये क्या करेगा, जितना मतलब जो पैकेज मेरा यूज हुआ है उसको क्या कर लेगा, ये लोकली बना के रख लेगा, मतलब गेट कर लेगा। जैसा कि अभी आप लोग इसमें देख सकते हैं गो मोड सम जो है, sorry go dot mod and go dot sum, ये फाइल बन चुकी हैं। इसके बारे में भी मैंने एक्सप्लेनेशन दी हुई है। तो गाइज अभी बढ़ते हैं इसके स्ट्रक्चर के बारे में। अभी हमने क्या किया, जिन डॉट डिफॉल्ट, ये जिन डॉट डिफॉल्ट क्या करता है, रिटर्न करता है एक इंजन इंस्टांस को, जो कि क्या करता है कि मतलब एक middleware या लॉगर या रिकवरी कुछ भी बनाने के लिए यूज किया जाता है। तो ये हमने इसका इंजन डिक्लेयर कर लिया आर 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 के वेरिएबल के अंदर। अब आर डॉट हमने गेट किया, मतलब गेट जो है वो जिनका एक इनिशियल मतलब उस पैकेज के अंदर डिफाइन किया हुआ एक मेथड है, उससे हम क्या कर सकते हैं, उसके अंदर दो चीजें आती हैं। अब पहला क्या आता है, रिलेटिव पाथ, मतलब कि आप उसके अंदर कौन सा पाथ देना चाहते हो, एंड दूसरा क्या आता है, हैंडलर फंक्शन। इसके अंदर आप कोई भी फंक्शन दे सकते हैं। अभी मैं आपको करके दिखाऊंगा, ये प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा। लाइक like, अभी आप इसको ये मान लो कि ये जो ये फंक्शन है, ये यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। अब ये क्या फ़ंक्शन है, टेस्ट, ठीक है गाइस। अब ये टेस्ट फ़ंक्शन है, इस टेस्ट फ़ंक्शन को हम क्या करते हैं, इधर पास कर देते हैं। तो अभी मे भी आप लोगों को थोड़ा सा इमेज जो है वो क्लियर हो गया होगा। जो आर डॉट गेट है वो क्या दो पैरामीटर लेता है, पहला क्या लेता है, एक पाथ लेता है, किस पाथ पे आप इस फ़ंक्शन को, जो आप सेकंड पैरामीटर दे रहे हैं, इस फ़ंक्शन को एग्जीक्यूट करवाना चाहते हैं। तो गाइस हमने बताया उसको स्लैश पिंग, आप इसको कुछ भी कर सकते हो, लाइक टेस्ट, मैंने इसको टेस्ट बताया, अभी ये टेस्ट पे रन करेगा, ठीक है। टेस्ट पे रन मतलब पाथ टेस्ट होगा। अब टेस्ट फ़ंक्शन है, ये फ़ंक्शन पे क्या हमने डेफिनेशन दी हुई है। अब इसके अंदर हम क्या पास कर रहे हैं, एक राउट, मतलब वो जो इसने क्या दिया था, हैंडलर दिया था, हैंडलर फ़ंक्शन के अंदर हमें ये बताना पड़ेगा ये किसका फ़ंक्शन है। हमने बताया ये framework का फ़ंक्शन है एंड उसके कॉन्टेक्स्ट ये यूज करेगा। अगर किसी को कॉन्टेक्स्ट के रिगार्डिंग कोई चीज़ क्लियर नहीं है तो मैं उसके रिगार्डिंग एक सेपरेट वीडियो बनाऊँगा ताकि आप लोग आपको अच्छे से समझा सकूँ कि कॉन्टेक्स्ट होता है क्या है। एंड देन हमने क्या किया, उसको सी डॉट जो सी कॉन्टेक्स्ट है उसको डॉट जेसन, एक जेसन रिटर्न करवाया, जो कि क्या रिटर्न करेगा, स्टेटस ओके। स्टेटस ओके क्या है, ये golang के अंदर इनिशियली मतलब जो प्री बिल्ट पैकेजेस हैं like net slash H T T P, इसके अंदर ये चीज डिफाइन हुई हुई है, स्टेटस कोड्स, ठीक है, 200। यहाँ पे इसने वो रिटर्न करवाना है एंड और जेसन के अंदर क्या रिटर्न करवाना है, मैसेज के अंदर पोंग। अभी हम इसको रन करेंगे, go run main dot go, तो हमने इसको रन किया। अभी जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे मेरा 8080 पोर्ट है जो वो बाइंड हो, बाइंड हुआ हुआ है किसी और जगह पे। तो अभी मेरे को क्या करना पड़ेगा, अभी यहाँ पे देखो जब आपने आर डॉट रन किया तो इसने कुछ प्री डिफाइन मतलब जो पैकेज के अंदर डिफाइन किया हुआ है पोर्ट उसको उठाया, जो कि क्या है 8080, मतलब कॉलन 8080। आप, आप यहाँ पे मैनुअल अपने पोर्ट भी दे सकते हो, लाइक मैं इसको 9090 देना चाहता हूँ। तो मैं अगर इसको रन करूँगा तो जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कॉलन 9090 आ चुका है। अगर मैं इसको रन करूँगा, अब मेरे ये लोकल सिस्टम पे है तो मैं इसको लोकल सिस्टम पे कैसे रन करूँगा, लोकल होस्ट 9090, ये था हमारा पोर्ट। एंड उसके बाद हमने क्या किया था, टेस्ट। तो जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं मैसेज ओके आया एंड जो मैसेज के अंदर है वो पोंग आया। अगर आप इसको इंस्पेक्ट करें एंड नेटवर्क के अंदर जाएँ और आप यहाँ पे देख सकते हैं टेस्ट जो एक एपीआई है उसने क्या रिटर्न किया, रिस्पॉन्स जो है वो मैसेज पोंग रिटर्न किया एंड जो हेडर्स है उसके अंदर क्या रिटर्न आया 200। अगर यहाँ पे मैं स्टेटस कोड को चेंज कर देता हूँ, लाइक के इसको मैं 201 कर देता हूँ एंड इसको दोबारा रन करूँ एंड अभी इसको मैं रीलोड करूं एंड इसको अब चेक करूं, आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने 201 लिखा था, मतलब यहाँ पे भी 201 आ चुका है एंड जो उसका रिस्पॉन्स है वो सेम ही है क्योंकि हमने उसके अंदर कुछ चेंज किया नहीं। तो अभी आप लोगों को ये चीज़ क्लियर होगी होगी कि ये हमने चेंज किया तो कहाँ पे इम्पैक्ट आया, अगर मैसेज चेंज करेंगे तो कहाँ पे इम्पैक्ट आएगा, ये पाथ क्या है, ये पोर्ट हम कैसे दे सकते हैं, जिन क्या होता है, हम उसके अंदर कैसी चीज़ें लिख सकते हैं। तो इसके रिगार्डिंग हम जो एप्लीकेशन बनाएंगे, अभी ये मेरा पहला लेक्चर था जिन के रिगार्डिंग, फ्रेमवर्क्स के रिगार्डिंग, तो ये मैंने सिर्फ एक एग्जांपल दी थी आप लोगों को ताकि आप लोग अच्छे से समझ आएं। हम इसके अंदर माइक्रो सर्विसेज हैं जो वो बनाएंगे, कॉम्प्लेक्स एपीआईज हैं वो बनाएंगे, तो आप बेच मतलब बेचिंत रहिए, मैं आपके लिए आपका भाई है जो वो सब कुछ करेगा, तो आपको घबराने की जो है वो नीड नहीं है। तो आशा करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो समझ में आ चुका होगा। ऐसी ही एक राउट बनाएं और सब्सक्राइब बटन को सब्सक्राइब करते रहें, उसको दबाते रहें एंड अपना प्यार ऐसी शेयर करते रहें। Thank you for watching guys.